दोस्तों, Shraddha Kapoor का जन्म तीन मार्च उन्नीस सौ सतासी में मुंबई, महाराष्ट्र में हुआ था। इनके पिताजी का नाम शक्ति कपूर है और इनकी माताजी का नाम शिवांगी कपूर है। दोस्तों, Shraddha Kapoor की पहली मूवी आई और ये मूवी थी तीन पत्ती। इस मूवी का बजट अठारह करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई पाँच करोड़ की हुई और पूरी दुनिया में इस मूवी ने आठ करोड़ की कमाई करी और श्रद्धा जी की पहली मूवी डिजास्टर रही। साल दो हज़ार ग्यारह में श्रद्धा जी की दूसरी मूवी आई और ये मूवी थी लव का दी एंड। दोस्तों, इस मूवी का बजट नौ करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई छः करोड़ की हुई और पूरी दुनिया में इस मूवी ने आठ करोड़ का कलेक्शन किया और श्रद्धा जी की ये मूवी फ्लॉप रही। साल दो हज़ार तेरह में श्रद्धा जी की तीसरी मूवी आई और ये मूवी थी आशिकी टू। इस मूवी का बजट पंद्रह करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई अठहत्तर करोड़ पैंतालीस लाख की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने एक सौ नौ करोड़ की कमाई करी और श्रद्धा जी की ये मूवी ब्लॉकबस्टर रही। इसके बाद श्रद्धा जी की मूवी आई, ये मूवी थी गोरी तेरे प्यार में। दोस्तों, इस मूवी का बजट पैंतालीस करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई सोलह करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने बत्तीस करोड़ का कलेक्शन किया और श्रद्धा जी की ये मूवी डिजास्टर रही। साल दो हज़ार चौदह में श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी एक विलन। दोस्तों, इस मूवी का बजट पैंतीस करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई एक सौ पाँच करोड़ बासठ लाख की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने एक सौ उनहत्तर करोड़ की कमाई करी और श्रद्धा जी की ये मूवी सुपरहिट रही। इसके बाद श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी हैदर। इस मूवी का बजट सैंतीस करोड़ रुपए था। इंडिया में इसकी कमाई छप्पन करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने इक्यानवे करोड़ की कमाई करी और श्रद्धा जी की ये मूवी एवरेज रही। साल दो हज़ार पंद्रह में श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी ए बी सी डी। दोस्तों, इस मूवी का बजट पैंसठ करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई एक सौ चार करोड़ चौहत्तर लाख की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने एक सौ उनसठ करोड़ की कमाई करी और श्रद्धा जी की ये मूवी सुपरहिट रही। साल दो हज़ार सोलह में श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी बागी। दोस्तों, इस मूवी का बजट पैंतीस करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई छिहत्तर करोड़ चौंतीस लाख की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने एक सौ सत्ताईस करोड़ का कलेक्शन किया और श्रद्धा जी की ये मूवी हिट रही। इसी साल श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी रोकोन टू। इस मूवी का बजट पैंतालीस करोड़ रुपए था। इंडिया में इसकी कमाई बारह करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने पंद्रह करोड़ की कमाई करी और श्रद्धा जी की ये मूवी डिजास्टर रही। साल दो हज़ार सत्रह में श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी ओके जानू। इस मूवी का बजट तीस करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई तेईस करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने उनतीस करोड़ की कमाई करी और दोस्तों श्रद्धा जी की ये मूवी फ्लॉप रही। इसके बाद श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी हाफ गर्लफ्रेंड। दोस्तों, इस मूवी का बजट अड़तालीस करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई इकसठ करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने नवासी करोड़ की कमाई करी और श्रद्धा जी की ये मूवी एवरेज रही। इसी साल श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी हसीना। इस मूवी का बजट अठारह करोड़ रुपए था।
अपनी इंडिया में इसकी कमाई सात करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने नौ करोड़ का कलेक्शन किया और श्रद्धा जी की ये मूवी फ्लॉप रही। साल दो हज़ार अठारह में श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी स्त्री। इस मूवी का बजट पच्चीस करोड़ रुपए था। इंडिया में इसकी कमाई एक सौ तीस करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने एक सौ सड़सठ करोड़ की कमाई करी और श्रद्धा जी की ये मूवी ब्लॉकबस्टर रही। इसके बाद श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी बत्ती गुल मीटर चालू। इस मूवी का बजट पच्चीस करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई उनतालीस करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने पैंतालीस करोड़ की कमाई करी और श्रद्धा जी की ये मूवी एवरेज रही। साल दो हज़ार उन्नीस में श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी साहू। इस मूवी का बजट उनचास करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई एक सौ बयालीस करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने चार सौ बावन करोड़ का कलेक्शन किया और दोस्तों श्रद्धा जी की ये मूवी ब्लॉकबस्टर रही। इसके बाद श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी छिछोरे। इस मूवी का बजट पैंसठ करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई एक सौ तिरपन करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने दो सौ बारह करोड़ की कमाई करी और श्रद्धा जी की ये मूवी सुपरहिट रही। साल दो हज़ार बीस में श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी स्ट्रीट डांसर थ्री डी। इस मूवी का बजट छियानवे करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई इक्यानवे करोड़ की हुई और दोस्तों पूरी दुनिया में इसका कितना कलेक्शन हुआ इस बारे में नेट पर कोई डाटा नहीं मिला है। श्रद्धा जी की ये मूवी फ्लॉप रही। इसी साल श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी बागी थ्री। इस मूवी का बजट पचासी करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई एक सौ पैंतीस करोड़ की हुई और पूरी दुनिया में इसका कितना कलेक्शन हुआ है इस बारे में नेट पर कोई डाटा नहीं मिला है। श्रद्धा जी की ये मूवी एवरेज रही। साल दो हज़ार इक्कीस में श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी रूही। इस मूवी का बजट बीस करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई तीस करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने कितनी कमाई करी इस बारे में नेट पर कोई डाटा नहीं मिला है और श्रद्धा जी की ये मूवी एवरेज रही।
साल दो हज़ार तेईस में श्रद्धा जी की मूवी आई और ये मूवी थी तू झूठी मैं मक्कार। इस मूवी का बजट एक सौ दस करोड़ रुपए था। अपनी इंडिया में इसकी कमाई दो सौ पच्चीस करोड़ की हुई। पूरी दुनिया में इस मूवी ने कितनी कमाई करी इस बारे में नेट पर कोई डाटा नहीं मिला। श्रद्धा जी की ये मूवी हिट रही।
तो दोस्तों ये था श्रद्धा जी का फिल्मी सफ़र। आपने इनकी कौन सी फिल्में देखी हैं जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए और साथ में ये भी बताइए कि आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। और चैनल पर अगर आप नए दोस्त हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।